नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य के 28 जिलों में बनेगी नौ सौ इक्यासी किलोमीटर लंबी सड़क। Bihar में भूमिहीनों को जमीन देगी सरकार। श्रावणी मेले के शुभ अवसर पर इस दिन से चलाई जा रही है Special train. धू धू कर जली DEMU train, बड़ा हादसा टला। कुछ जिलों में भारी बारिश तो कुछ जिलों में हल्की बारिश की संभावना। अब चले बढ़ते हैं Bihar के शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राज्य के 28 जिलों में बनेगी नौ सौ इक्यासी किलोमीटर लंबी सड़क। Bihar सरकार लगातार बड़ी छोटी सड़क के निर्माण पर काम कर रही है ताकि लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पर आवागमन की स्थिति में कोई परेशानी का सामना न करना पड़े। इस बीच Bihar के पथ निर्माण विभाग ने राज्य के 28 जिलों में 828 करोड़ की लागत से करीब नौ सौ इक्यासी किलोमीटर लंबाई में ग्रामीण सड़कों का निर्माण कराने का फैसला लिया है, जिसका निर्माण कार्य साल 2024 तक संपन्न होने का लक्ष्य रखा गया है। मीडिया में चल रही खबरों की माने तो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना फेज तीन में एक सौ इकसठ सड़कों का निर्माण होगा। साथ ही करीब अठहत्तर छोटे छोटे पुलों का निर्माण करीब तीन किलोमीटर लंबाई में होगा। इस पर आने वाले खर्च का साठ फीसदी केंद्र सरकार और चालीस फीसदी राज्य सरकार देगी। Bihar में भूमिहीनों को जमीन देगी सरकार। Bihar के भूमिहीनों के लिए राज्य सरकार की तरफ से तोहफा मिलने जा रहा है। जी हां, राज्य सरकार ने एस सी, एस टी और अति पिछड़ा के साथ साथ पिछड़ा और स्वर्ण तबके के भूमिहीनों को भी पांच डिसमल जमीन देने वाली है। आपको बता दें कि एस सी, एस टी और ई बी सी वर्ग के लोगों को अगर भूमिहीन है तो उन्हें सरकार की तरफ से पांच डिसमल जमीन देने का प्रावधान है। हालांकि अभी सभी वर्ग के लोगों को जो भूमिहीन है उन्हें Bihar सरकार जमीन देगी। राजस्व और भूमि सुधार विभाग में इससे संबंधित मसौदा को अंतिम रूप देने की कवायद तेजी से चल रही है। बढ़ती महंगाई के बीच तेल कंपनियों ने दी बड़ी राहत। लगातार बढ़ती महंगाई के बीच तेल कंपनियों ने बड़ी राहत दी है। आपको बता दें कि राज्य के अधिकतर जिलों में पेट्रोल और डीजल के दाम घट गए हैं। पटना, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, पूर्णिया, औरंगाबाद, कटिहार, मोतिहारी, लखीसराय, नालंदा, सीतामढ़ी समेत अन्य शहरों में पेट्रोल डीजल सस्ता हो गया है। राजधानी पटना की बात करें तो आज पेट्रोल की कीमत में पैंतीस पैसे और डीजल के दाम में बत्तीस पैसे प्रति लीटर कमी आई। पूर्णिया में तेल की कीमतों में लगभग एक रुपए की कमी आई है। हालांकि कुछ जिलों में तेल के दामों में स्थिरता है। बता दें कि पिछले दो महीने से तेल की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। अवैध निर्माण को खाली कराने पहुंचे SP पर हमला। राजधानी पटना के प्रसिद्ध राजीव नगर क्षेत्र के में सरकार अवैध निर्माण पर जमकर बुलडोजर चला रही है। इस बीच खबर ये आ रही है कि वहां भारी संख्या में पुलिस बल पर पथराव हुआ है। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने प्रशासन की गाड़ियों और बुलडोजर को निशाना बनाया और उन पर पत्थर फेंके, जिसमें कई जेसीबी के शीशे टूट गए हैं। साथ ही पटना के सिटी SP अम्बरीश राहुल भी घायल हो गए, जिन्हें तुरंत इलाज के लिए ले जाया गया। आपको बता दें कि यहाँ आवास बोर्ड की जमीन पर लगभग इक्कीस एकड़ में अवैध निर्माण किया गया है, जिसे खाली कराने के लिए आज से जिला प्रशासन द्वारा कार्रवाई शुरू की गई है। वहीं जमीन पर हाईकोर्ट के जजों के लिए आवास का निर्माण होना है। श्रावणी मेले के शुभ अवसर पर इस दिन से चलाई जा रही है Special train. हिंदी कैलेंडर से सावन महीने में लगने वाले प्रसिद्ध श्रावणी मेले के मौके पर भारी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ती है। Bihar में भी श्रद्धालु भारी संख्या में झारखंड स्थित देवघर जाते हैं। ऐसे में किसी भी श्रद्धालु को आने जाने में किसी तरह की परेशानी ना हो, इसको देखते हुए Bihar सरकार भी ठोस कदम उठा रही है। इस बीच चौदह जुलाई से लगने वाले श्रावणी मेले के मद्देनजर पूर्व मध्य रेलवे पटना, गया और रक्सौल से भागलपुर और जसीडीह के लिए तीन स्पेशल ट्रेनें चलाने की योजना है। ये ट्रेनें पटना, गया और रक्सौल से चलेंगी। रक्सौल से भागलपुर और गया से जसीडीह के लिए सप्ताह में पांच दिन मेला स्पेशल ट्रेन चलेगा। वहीं पटना से जसीडीह के बीच रोजाना एक Shravani Mela स्पेशल ट्रेन चलाया जाएगा। इनका संचालन 12 जुलाई से शुरू होने की संभावना है। गाड़ी संख्या और ट्रेन का समय अभी तय नहीं हुआ है। बता दें कि श्रावणी मेले का आयोजन 14 जुलाई से 12 अगस्त के बीच होगा। कुछ जिलों में भारी बारिश तो कुछ जिलों में हल्की बारिश की संभावना। Bihar में दक्षिणी पश्चिमी मानसून पूरी तरह सक्रिय है। प्रदेश के सभी जिलों में मानसून की बारिश ने अपनी बौछारों से भिगोया है। मालूम हो कि Bihar में सामान्य से एक दिन पहले यानी कि 13 जून को ही मानसून की बारिश शुरू हो गई थी। मौसम विभाग की माने तो बंगाल की खाड़ी में चक्रवात बना हुआ है। इसकी वजह से उड़ीसा के तटवर्ती इलाके में कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। इसकी वजह से वर्तमान में प्रदेश में पूर्वी हवा का प्रवाह जारी है। इससे काफी मात्रा में नमी आ रही है। वहीं वर्तमान में राजधानी में हवा की गति आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटे है। राजधानी में अगले चौबीस घंटे तक इसी तरह की स्थिति बने रहने की उम्मीद है। वहीं उत्तरी Bihar के कुछ क्षेत्रों में भारी बारिश हो सकती है, जबकि प्रदेश के मध्य एवं पश्चिमी भाग में हल्की बारिश हो सकती है। इसके अलावा प्रदेश के मध्य एवं दक्षिणी भाग दक्षिण पश्चिम भाग में वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। राज्य में अब हो रही है तैंतीस किस्म के संक्रामक बीमारियों की Real time monitoring. बुखार सहित तैंतीस संक्रामक बीमारियों की मॉनिटरिंग की डेटा अपडेट की जा रही है। Bihar में होने वाली एक्यूट डायरिया, डिसेंट्री, हेपेटाइटिस, बुखार, मलेरिया सहित तैंतीस प्रकार की संक्रामक बीमारियों के आउटब्रेक का Real time update अब नेशनल पोर्टल पर होने लगा है। आपको बता दें कि इससे पहले बारह तरीके की बीमारियों का आउटब्रेक मॉनिटरिंग का डेटा अपलोड किया जाता था। हालांकि कोरोना काल के बाद ये महसूस किया जाने लगा है कि किसी भी राज्य में बीमारियों के आउटब्रेक की Real time सूचना के लिए राष्ट्रीय स्तर पर पोर्टल तैयार किया जाए। Magadha University के पूर्व Vice Chancellor के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट हुआ जारी। Magadha University के पूर्व Vice Chancellor professor Rajendra Prasad के ऊपर बड़ी कार्रवाई करते हुए कोर्ट ने Vice Chancellor की गिरफ्तारी का वारंट जारी कर दिया है। मालूम हो कि आज से कुछ महीने पहले 20 करोड़ मूल्य की कॉपी और ई बुक खरीदने में गबन करने के मामले में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के खिलाफ एक्शन लिया गया था। इसके बाद अब निगरानी के विशेष लोक अभियोजक आनंदी सिंह ने बताया कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का अग्रिम आवेदन उच्च न्यायालय द्वारा खारिज होने के बाद बीते दिन गैर जमानती वारंट जारी हुआ है। धू धू कर जली DEMU train, बड़ा हादसा टला। आज सुबह बड़ा हादसा होने से बच गया है। दरअसल Bihar के मोतिहारी में ट्रेन में आग लग गई। घटना आज सुबह साढ़े पांच बजे की बताई जा रही है। आपको बता दें कि रक्सौल नरकटियागंज रेलखंड पर भेलवा स्टेशन के पास एक DEMU train के इंजन में अचानक आग लग गई, जिस वजह से ट्रेन में बैठे यात्रियों के बीच अफरा तफरी मच गई। ट्रेन रक्सौल जंक्शन से नरकटियागंज जा रही थी। हालांकि किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं आई है और आग भी इंजन तक ही सीमित रही, लेकिन बड़ा हादसा होने से जरूर टल गया। फिर बढ़ सकती है गंगा के जलस्तर। Bihar में लगातार हो रही मानसून की बारिश ने बाढ़ जैसी स्थिति पैदा कर दी है। ऐसा कोई क्षेत्र नहीं बचा जहां मानसूनी बौछार ना हुई हो। इस बीच नदियों का जलस्तर भी बढ़ता जा रहा है। हालांकि गंगा नदी का जलस्तर लगातार दो दिनों से घट रहा है। आज सुबह चार बजे से गंगा के जलस्तर में कमी देखने को मिली है। हालांकि कम होते जलस्तर को देखते हुए सतर्कता में ढील नहीं दी गई है। मानसून के दिनों में हर साल इसी तरह गंगा नदी के जलस्तर में उतार चढ़ाव जारी रहता है। वहीं हर समय गंगा घाट पर मौजूद रहने वाले नाविक का भी मानना है कि इस महीने में ऐसे ही गंगा बढ़ती घटती रहती है, लेकिन सावन और भादों में गंगा के जलस्तर में काफी तेजी से वृद्धि होने लगती है, जिसके बाद Bihar में बाढ़ की स्थिति पैदा हो जाती है। शारीरिक शिक्षा के लिए इस दिन से लगेगा प्रशिक्षण शिविर। Bihar में बड़ी संख्या में पहली बार सरकारी विद्यालयों में शारीरिक शिक्षकों की बहाली की गई है और इन शिक्षकों को खेल के गुर सिखाने का प्रशिक्षण दिया जाएगा। आपको बता दें कि राजधानी पटना के पाटलिपुत्र खेल परिसर में छह से लेकर सत्ताईस जुलाई तक ये आवासीय प्रशिक्षण चलेगा। Bihar शिक्षा परियोजना परिषद इस प्रशिक्षण को यूनिसेफ के सहयोग से संचालित करेगा। जानकारी के अनुसार हर बैच का प्रशिक्षण तीन दिवसीय होगा और एक बैच में पचास शिक्षक शामिल होंगे। वहीं प्रशिक्षक विजय शंकर के योग प्रशिक्षण से शिविर की रोजाना शुरुआत होगी। अब निजी तालाबों में भी मछली उत्पादन के लिए मिलेगा अनुदान। मछली की खपत और डिमांड को देखते हुए राज्य सरकार मछली पालन को बढ़ावा दे रही है। इस योजना की स्वीकृति पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग ने दी है। आपको बता दें कि जीर्णोद्धार के लिए प्रति हेक्टेयर छह लाख रुपए खर्च निर्धारित की गई है, जिसका चालीस प्रतिशत अति पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति और जनजाति को और तीस प्रतिशत अनुदान अन्य वर्ग के लाभुकों को मिलेगा। वहीं वित्तीय वर्ष दो हजार बाईस तेईस में एक सौ पचास हेक्टेयर निजी तालाब के जीर्णोद्धार का लक्ष्य है। ये प्रावधान मुख्यमंत्री के सात निश्चय दो योजना के तहत किया गया है। सरकार का लक्ष्य है कि मछली के उत्पादन को इतना बढ़ाया जाए कि Bihar की मछली अन्य राज्यों में जाएगी। इससे राज्य के मछली पालकों की आय बढ़ेगी। मुस्लिम परिवार ने किया हिंदू बुजुर्ग का अंतिम संस्कार। हाल के दिनों में जाति धर्म को लेकर हो रहे जानलेवा हमला के बीच में एक ऐसी खबर आई है जिसे सुनकर ऐसा लगता है कि इंसानियत आज भी जिंदा है। राजधानी पटना स्थित प्रसिद्ध राजा बाजार के सबनपुरा के एक मुस्लिम परिवार ने भाईचारे और सौहार्द की मिसाल पेश की है। हिंदू बुजुर्ग की अर्थी सजाने के बाद उसे कंधा देकर मुस्लिम लोगों ने अंतिम संस्कार किया। इधर रामदेव की मौत से अरमान के पूरे परिवार में शोक की लहर है और बताया गया है कि रामदेव के परिवार में कोई नहीं था, उसका सब कुछ अरमान और उनका परिवार ही था। अरमान एक मुस्लिम परिवार से आते हैं और रामदेव अरमान की दुकान पर ही काम करते थे। अपना जन्मदिन मनाने इंग्लैंड पहुंचे माही। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी अपना इकतालीसवां जन्मदिन मनाने के लिए विदेश पहुंच चुके हैं। आपको बता दें कि धोनी के इसी महीने सात जुलाई को इकतालीस साल के वो होने वाले हैं और अपने बर्थडे को सेलिब्रेट करने के लिए वो इंग्लैंड पहुंच चुके हैं। बता दें कि धोनी अभी तक रांची स्थित अपने घर पर ही थे और बीच में खबर ये भी लगी थी कि एम एस धोनी के घुटने में चोट है और वो इसके इलाज के लिए एक वैद्य के पास पहुंचे हैं जो चालीस रुपए में खुराक देता है। धोनी कई बार उससे दवा ले चुके हैं। इसकी जानकारी तब सामने आई जब सोशल मीडिया पर कई तस्वीरें उनकी सामने आई। राज्य में बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले। देश के साथ साथ राज्य में भी कोरोना के मामलों में वृद्धि बरकरार है। बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के आंकड़ों के अनुसार कुल दो सौ छब्बीस नए मामले की पुष्टि हुई थी और राज्य भर में कुल एक लाख पच्चीस हजार नौ सौ इकहत्तर सैंपल की जांच हुई। वहीं अगर हम देश भर की बात करें तो देश भर में कोविड नाइन्टीन के मामलों में लगातार वृद्धि जारी है। कुल मिलाकर के सोलह हजार एक सौ तीन नए मामले सामने आए हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, बीते कुछ दिनों से लगातार Bihar समेत देश भर में कोविड नाइन्टीन के मामलों में लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है, जिसके बाद से ही स्वास्थ्य महकमा भी अलर्ट मोड पर काम कर रहा है। साथ ही सभी लोगों से कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पालन करने की सलाह भी दी गई है।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, ममता कुमारी, शंकर मुखिया, कुमार कौशल सिंह, मोहम्मद अफजल आलम, कविता कुमारी, सिकंदर पंडित, निकिता कुमारी, अभिषेक कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार सरकार द्वारा मछली उत्पादन पर मिलने वाले अनुदान से क्या लोग इस क्षेत्र में रोजगार का अवसर तलाश पाएंगे या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।